Everyone, welcome और welcome back. तो आज हम बात करने जा रहे हैं rupee Cooperative Bank लिमिटेड के बारे में, जिसका कि लाइसेंस RBI ने रद्द कर दिया है। इसमें अराउंड पाँच लाख depositors है, तो हम बात करेंगे उन depositors पर क्या इम्पैक्ट रहेगा, क्या वो लॉस में जाएंगे, क्या होगा। So let's discuss. अभी बैंकिंग लाइसेंस क्या होता है इसके बारे में बात कर लेते हैं। ये एक लीगल डॉक्यूमेंट होता है जो कि रिक्वायर होता है for any institution, any financial institution जो कि बैंकिंग बिजनेस को रन करना चाहता है। ये RBI के द्वारा ही प्रोवाइड करवाया जाता है। एक सीरीज ऑफ स्टेप्स होती है जो RBI फॉलो करती है, और अगर वो institution who wanna run this banking business उन रिक्वायरमेंट्स को फॉलो कर लेता है और फुलफिल करता है, तब ये बैंकिंग लाइसेंस प्रोवाइड करवाया जाता है RBI के द्वारा। ओके, अभी टाइप्स ऑफ बैंकिंग लाइसेंसेस, तीन तरह के बैंकिंग लाइसेंसेस होते हैं। एक फुल बैंकिंग लाइसेंस जो कि जनरल बैंकिंग एक्टिविटीज़ के लिए होता है। बेसिकली जितने भी बैंक्स हैं उन सबको फुल बैंकिंग लाइसेंस ही दिया जाता है। ये विदड्रॉल और जो डिपॉजिट करती है जो पीपल उसमें, उन सब के लिए नॉर्म्स एंड कंडीशंस रखता है। ओके, फिर आता है इंटरनेशनल बैंकिंग लाइसेंस। ये भी सेम होता है but for banks which are related with international you know business. उनका लोकल बैंकिंग बिजनेस से कोई लेना देना नहीं होता, ये इंटरनेशनली ही रन करे जाते हैं। फिर आता है तीसरे नंबर का बैंकिंग लाइसेंस जो कि नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होते हैं। ये भी बैंक की तरह ही फाइनेंशियल सर्विस प्रोवाइड करते हैं, लेकिन इनके लिए जो रूल्स एंड रेगुलेशंस होता है वो बहुत कम होते हैं। ओके, लेकिन you must have seen a lot of NBFIs, uh, converting into banks. वो अगर चाहे तो ऐसा कर सकते हैं by taking full banking license from RBI और उनके जितने भी नॉर्म्स एंड रेगुलेशंस हैं उनको फॉलो करके। ओके, अभी बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट है 1949, जिसके तहत ये जो तीन सेक्शंस मैंने डाले हैं इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं for any financial institution. Section 22 जो कि कहता है licenses of banking companies. Okay, मतलब एक अगेन वही चीज़ जो मैंने डिस्क्राइब करी बैंकिंग लाइसेंस में कि जो भी इंस्टीट्यूशन बैंकिंग बिजनेस को चलाना चाहता है it must have an banking license provided by RBI. Okay, then section 11 is there which is related to the minimum paid up capital and reserves. इसको समझ लीजिए थोड़ा सा। जैसे मेरे पास चार हज़ार रुपये है, मैं एक जनरल एग्जाम्पल दे के बता दूँ, और मुझे दो हज़ार किसी को लोन में देने हैं, तो I must have something as reserved money जो कि अगर कुछ लॉस होने लगे या फिर जो मैंने लोन दिया है वो non performing asset में चेंज हो जाए। non performing asset होता है अगर हमने कोई लोन दिया और वो वापस नहीं आ रहा है अब, तो वो बेसिकली एक बैड डेट हो जाता है, non performing asset हो जाता है। और इन्हीं Npas की वजह से एक बैंक जो है वो बेसिकली लॉस में आता है। ओके, तो अगर ऐसा कुछ होता है और बैंक को लॉस झेलना पड़े तो उस टाइम पे हमारे पास कैपिटल होनी चाहिए to recover from that loss और डिपॉजिटर्स का पैसा उनको वापस देने की, क्योंकि लोन हमारा वापस नहीं आ रहा है। तो सेक्शन 11 इन चीज़ों के लिए बात करता है। सेक्शन 56 बात करता है कि हम बैंक वर्ड का यूज़ नहीं कर सकते if it's not approved by RBI. Bank word का और इसके किसी पार्ट का भी नहीं, जैसे बैंकिंग वर्ड हो गया, बैंकर हो गया, इन सभी वर्ड्स का यूज कोई भी इंस्टीट्यूशन नहीं कर सकता until and unless the permission has been given by RBI. Okay, तो that is banking regulation act 1949। अभी RBI ने कैंसिल क्यों करा है लाइसेंसेस, इसके पीछे कई सारे रीजंस हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जो करंट फाइनेंशियल सिचुएशन है ना बैंक की, rupee Cooperative Bank की, ये Pune बेस्ड है महाराष्ट्र में। ये अपने जो प्रेजेंट डिपो depositors है ना उनको भी फुल एड में उनका पैसा नहीं लो, लौटा पा रहा है, उस कंडीशन में ही नहीं है। इतने सारे लोन दे चुका है और बहुत सारे लोन अगेन NPAs में कन्वर्ट हो गए, जो कि non performing asset में कन्वर्ट हो गए, जिसकी वजह से बैंक लॉस में चला गया और उसके पास अभी उतना रिजर्व भी नहीं है कि वो अपना कंटिन्यू कर सके अपना बिजनेस। ठीक है, सेकेंड रीजन ये है कि पब्लिक इंटरेस्ट जो है ना वो एडवर्सली अफेक्ट होगा अगर RBI ने इसको अभी भी फंक्शन करने के लिए अलाउ कर दिया, because again लोग फिर डिपॉजिट करेंगे तो डिपॉजिट करेंगे, उनका पैसा लॉस में जाएगा, तो ऑफ कोर्स लोगों को फिर लॉस झेलना पड़ सकता है, एंड that's why ये फेवर में नहीं है पब्लिक इंटरेस्ट के, तो RBI ने डिसाइड करा है इसका लाइसेंस कैंसिल करने को। अभी अगर हम बात करें कि क्या कोई दूसरा तरीका नहीं था जिससे कि मतलब बैंक रिकवर कर पाए, रिवाइव कर पाए, आ, मतलब लाइसेंस रद्द कर देना ही एक ऑप्शन बचा था क्या? अभी हम बता दें RBI कोई भी डिसीजन इतनी जल्दबाजी में नहीं लेता है। It takes around six to seven years देखता है कि if there are any ways left which we can you know use to revive the banks. Okay, 2013 से नोटिस जारी करे जा रहे हैं rupee Cooperative Bank को, उनके विथड्रॉल्स भी सस्पेंड कर दिए गए, जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स था, क्योंकि जो करप्शन होता है उसमें बड़े ऑफिशियल्स का ज़्यादा काम रहता है, तो उन्होंने चेंज करा, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स भी चेंज कर दिया, जो सुधीर पंडित है उनको एडमिनिस्ट्रेटर बना दिया ताकि कुछ रिवाइव कर पाए, कुछ चीज़ें अच्छी हो पाए और बैंक बेसिकली सर्वाइव कर पाए इसके लिए। लेकिन सुधीर पंडित ने भी बहुत सारे स्टेप्स लिए, बहुत केसेस भी फाइल हुए जो डिफ़ॉल्टर्स थे उनके लिए, जो NPAs में कन्वर्ट हो गए थे, जो लोन्स वापस नहीं आ रहे थे उनके अगेंस्ट केस भी फाइल, बट बेसिकली कुछ रिप्रोडक्टिव नहीं हो पाया। हमने rupee cooperative bank को बहुत लाइक मर्ज करने की भी कोशिश करी विद सम नेशनलाइज्ड बैंक्स और सारस्वत बैंक के साथ भी इसके प्रपोजल गए थे मर्ज करने के, लेकिन सब फेल हो गए क्योंकि जो डेट था ना, जो Npas थे वो इतने ज़्यादा है कि it won't even work even if we are trying to merge this bank with some other bank. Okay, अभी इम्पैक्ट ऑन डिपॉजिटर्स क्या रहेगा इसका? फर्स्ट ऑफ ऑल RBI ने बोला है, एक कॉरपोरेशन है deposit insurance credit guarantee corporation, जिसके तहत ये बोला जाता है कि अगर कोई भी बैंक लॉस में जाता है, कोई भी बैंक की बुरी कंडीशन आ जाती है, तो जितने भी उसके डिपॉजिटर्स होंगे जिनके पाँच लाख तक की सेविंग उसमें डिपॉजिट होगी, उनके पैसे हंड्रेड परसेंट वापस दिए जाएंगे। ओके, तो इसी के तहत जितने भी डिपॉजिटर्स हैं जिनके पाँच लाख लाख तक पैसे डिपॉजिट हैं इस बैंक में, उनके हंड्रेड परसेंट मनी वापस आ जाएगी, उनको चिंता करने की कोई बात नहीं है, even if it takes some some time but आ जाएगी। लेकिन ऑन दी अदर हैंड जो फोर्टी सिक्स हंड्रेड डिपॉजिटर्स हैं जिनके पाँच लाख से ज़्यादा डिपॉजिट्स हैं इस बैंक में और अराउंड फोर्टी सिक्स हंड्रेड depositors हैं और जो इनकी नेटवर्थ है वो है थ्री फोर्टी करोड़ जो इनके डिपॉजिट्स हैं। ओके, इनको खोना पड़ सकता है एक substantial amount of deposit. Okay, मतलब ये थोड़े चिंता में रहने का इनको है कि रहना चाहिए क्योंकि ये अपना पैसा खो सकते हैं अभी। बाकी अ, जिनके पाँच लाख से नीचे के जो डिपॉजिट हैं वो उनकी नेटवर्थ बन रही है सात सौ करोड़ और RBI ने बोल दिया कि उनका हंड्रेड परसेंट वापस चला जाएगा पैसा। बाकी ये कहा जा रहा है अभी कि ninety nine percent of depositors will get their money, hundred percent money back, लेकिन जो वन परसेंट है उनको ही लॉस झेलना पड़ेगा। सो जो भी है अब यही है, लॉस तो झेलना ही पड़ेगा बिकॉज क्या ही बोलूँ अब मैं, अब कैंसिल हो गया है लाइसेंस भी और इतने लॉस में खुद है तो कहाँ से ही पैसा आएगा इतना कि ज़्यादा डिपॉजिट वालों को इतना पैसा दिया जाए। तो that was the news for you guys. I hope you like this video. If you like it please give it a thumbs up and subscribe to my channel, and I will see you in the next video. Till then stay happy, healthy and bye.